प्यारे बच्चों एया आज हम पडैंगे phenol की आगे की रियक्षा जोहँने पिछली क्लास में पड़िथी एलेक्ट्रोफिलिक सब्सिटुसिन रियक्षन का पहला पार्ट पड़ा जिसका नाम था आज हम पढ़ेंगे हैलोजीनेशन क्या पढ़ेंगे हैलोजीनेशन जिसका नाम है आपका हैलोजीनेशन सिंपल आपकी क्या है रेक्षन कि आपका फिनोल होगा रियक्ट विद बियार्टू ब्रोमिंस रिक इंप्रेंस ओफ सी ऐस्टू सुलफर डाई सीस्टू कार्बन डाई सलफेट कार्बन डाई सलफेट अब तेम्परेचर आपकर एगा लोग यह क्या आपका है आपका श्रtwॉषण कि आपका कार्बन डाई अविकल रा यह जा आपका इसे में क्या होगा आपका यह आपका इलेक्ट दिया रगेगा इलेक्टरोफाइल क्या करें आपका इंपर ओल्फोपॉचिन पर टाइक कर जाएगा तो फिनोल बी आर साइफिन आपका पैरा पोजिशन पर टेकर जाए और यह आपका और तो और यह आपका पैरा प्रोट अ और तो प्रोट तो सिंपल सी आपकी रेक्शन क्या है देखूं कि जब आपका फिनोल फिनोल की रेक्षन विद ब्रोमीड रेक्ष्ट विद ब्रोमीड in presence of ccl2 2Ccl2 Carbon Dysulfate Carbon Dysulfate तो इसकी जो स्थ्ट्सर होती है तो कार्बन डायक्षायल जैसे होती ही Daversion न दुए तो न कारबन डाइसलफाइट की presents कॉन सा इलत प्रोफाइल मने प्रोफाइल बने गाँ हम का बिंजा का बियार पॉजिटिव एक बार कहाँ पे टाइक अपर ऐब आपका ऑन्थो पोसिटिव अफ्स ripping अपर फिन फेन इप और्तों ब्रोमो फिनो और सेकिन्ड आपका थक करेंगा पेयर पोजीशन mey में किया आपका माइनेकर सुं outta Pvd मिं शुन तो एट जीरो डिगरी सेल्सियस या 273 कलवें क्या आपके काज़ों कार्बन डाई सल्फेट उसकी स्टक्स्तर कैसे लीनियर बाउन आगल की तरह था वन केटी टी एक बर कहा प्रोड़क्ट बनेगा आपका और फ्रोड़क्ट बनेगा और एक बर क्या बनेगा आपका पैरा अगर्ण तो पैरे प्रोड़क्ट आपके क्या होगा मेजर आपका मेचर यह तो आपकी थी जब आपने कार्बन डाई सल्फेट लिया था क्या लिए सवेट सेकंड रेख्शन क्या है सेकंड प्रोड़क्षन में अगर्ट इफीनोन रियक्ट विद ब्रोमी बी-र टू इंग प्रजेंस ओफ लैवी सैसिद एफी-सी-एल-3 एफी-सी-एल-3 जब आपकी लैवी सैसिद एफी-सी-एल-3 के साथ भी रियक्ट करेगी तो सबसे पहले बी-र टू रियक्ट विद एफी-बी-र त्री एफी-बी-र टू फोर्म बी-र पोजीटिव पलस एफी-बी-र त्री आपका इलेक्ट्रोफाइब ने एक बर कहां टैक करेगा यह उस्थो पोजिशन पर तो प्रोड़क्ट के आपका तो वेच्ट वियार तो सेकंड आपका र्यार रंज जाएगा पेरा पूच्छ सेंट वेच्ट वियार यह आपका मेजर है तो यह आपका कैसा प्रोड़क्ट है माइनर तो सिंपल क्या आपकी फिनोल रियक्ट विद ब्रोमीन बी-र टू इन प्रिजेंस ओप लैवी सेसिर शुट अब यह बी-र ट्री तो सबसे पहले बी यह यह बी-र टू रियक्ट विद एफी बी-र थी टू-फिय आ पोजिटिव एलेक्ट्रोफायल क्या हुट आपका प्यूर्थ है यह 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 यहिर्जी आपको इन यह इन आपका जो ली साइस गैए क्या करता है यह आपका ज जरनेशन ओफ इलेक्ट्रोफाइल करेंगा। थर्ड है आपकी। अगर आप फिनोल की और ब्रोमीन के साथ। और ब्रोमीन को क्या लेते हो अक्सेस में। तो नेक्स नेक्सन क्या आपकी। कि आपकी फिनोल है। तो ब्रोमीन जब आप अक्सेस में लेते हो तो क्या होगा आपका। हो तो छीएं सिस्ट्रोई ब्रोमीन को अनमीन की अचसे का काौद्व केशल मिर्वन च स्क्षेve कि पर सिंपल साथ कि जब फिनोल रियक्ट विद प्रोंग कि अक्सेस में तो जो विः आपकी फिनोल के दो उर्थों पोसिशन थी एक पैड उस पोसिशन किया कर जाएगा ऑठाइक किया कर से अ कि एज बी-बी-ब्री मोल एज-ब्र कैसी की पी-पीटि किके एक टू-फोर-6 चो सिक्स ट्राई ब्रॉमो फिनोल picture आपको उसकी बाइट ट्रीपरमो फिनोल है उसके लिवनिचे लुसकंती याप को बाइट इन फ्राइट प्रश्ज फ्सितार में 126-255-283 झाल